Hello friends, welcome back to Pc Study channel. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि jharkhand polytechnic के सेकेंड राउंड Counseling में कितने rank वालों को college मिल सकता है। जैसा आप लोगों को पता है कि फर्स्ट राउंड का Counseling कंप्लीट हो गया है, अलॉट भी हो गया है सीट फर्स्ट राउंड का, तो सेकेंड राउंड में कितने rank वालों को अब मिलेगा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और फर्स्ट राउंड में कितने rank वालों को मिला था वो भी हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं, राइट। और एडमिशन जब कराने जाओगे तो उस टाइम कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है वो भी हम आपको बताने वाले हैं, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको और भी हेल्पफुल वीडियोस मिलता रहे। सो मैं आपको कुछ यहाँ पे एग्जांपल दिखाना चाहता हूँ कि कितने rank वालों को फर्स्ट राउंड में college मिला था, ठीक है ना। तो यहाँ से स्टार्ट हुई है, देख सकते हो सी एम एल रैंक 10 से, जिसको, अ, सिविल मिला है दुमका में, ठीक है, तो you are से था, तो सी एम एल रैंक 10 से स्टार्ट हुआ है, ठीक है ना। बाकी मैं आपको मैक्सिमम rank वाले का दिखाऊंगा, क्योंकि जिसका ज़्यादा rank है वो यहाँ पे, अ, टेंशन में होते हैं कि उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो मैं दिखाना चाहूँगा कि फर्स्ट राउंड में मैक्सिमम कितने rank वालों को गवर्नमेंट college मिला है, ठीक है ना। तो मैं एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो 5820 rank है सी एम एल और 246 यहाँ पे कैटेगरी rank है, और इसका कैटेगरी जो है यहाँ पे ई डब्ल्यू एस है, ठीक है ना। तो इसको जो मिला है रांची में मिल गया है गवर्नमेंट college, ठीक है, रांची में गवर्नमेंट college मिला है कंप्यूटर साइंस से। इससे आप अंदाज़ा लगाना, ठीक है। तो इसका ई डब्ल्यू एस था इसलिए इसको रांची में मिल गया, समझ रहे हो, 58 था, 5820 सी एम एल रैंक होने के बाद भी। तो जो भी ई डब्ल्यू एस से हैं वो बिल्कुल भी मत घबराना। मैं तो अभी यहाँ पे आपको रांची का दिखाया हूँ ना, यदि आप कहीं और चाहिए, यदि कहीं और आपको चाहिए और ई डब्ल्यू एस से हो, यदि आपका 20,000 rank भी है तो फिर भी आराम से हो जाएगा। मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाऊंगा, फर्स्ट राउंड में मिल गया है तो सेकेंड राउंड में और भी ज़्यादा rank को मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ई डब्ल्यू एस का एक और दिखा देता हूँ, बाकी मैं कुछ, अ, S C S T and B C one सब का भी दिखाऊंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो government women's polytechnic college Ranchi में मिला है, एस सी से है ये, ठीक है ना। और देखो 10,000 rank है और कैटेगरी rank जो है वो पाँच सौ पंचानवे एस सी से है, फिर भी इसको रांची में मिल गया फर्स्ट राउंड में, वो भी कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग। और सी एम एल रैंक की बात करें तो 10,202 है। तो इतना rank होने के बाद भी एस सी कैटेगरी था इसलिए इसको रांची में मिल गया, वो भी फर्स्ट राउंड में कंप्यूटर साइंस, ठीक है। इससे आप अनुमान लगाना कि कितने rank वालों को मिल सकता है। और भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे S C S T B C one का भी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। अ, ये फ्री सीट है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इसको मिला हुआ है, ठीक है ना। और, अ, ये जो है यहाँ पे दस हज़ार रैंक वाले को मिल गया, ठीक है, और इसका अड़तीस सौ इकतीस यहाँ पे सीट है। यदि फ्री सीट आप डालोगे तो आपको मिल जाएगी, ज़्यादा रैंक है फिर भी, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे मैं एक और दिखा देता हूँ, दस हज़ार रैंक है, ठीक है ना, सिविल से है ये, सिविल से इसको मिला है, एसटी से है, इसलिए दस हज़ार रैंक वालों को भी आ, मिल गया यहाँ पे दुमका में सिविल ब्रांच, ठीक है ना, दस हज़ार होने के बाद भी। लेकिन आ, सबसे पहली बात, इसको प्रेफरेंस कहाँ से मिला, वोमेंस था इसलिए मिला वोमेंस कॉलेज, यहाँ पे प्रेफरेंस मिला, साथ में एसटी था इसलिए आपको आ, इसको मिल गया दुमका में, वो भी यहाँ पे सिविल ब्रांच, ठीक है ना। टोटल सीट की मैं बात कर लेता हूँ तो टोटल सीट जो है वो है पैंतालीस सौ से सैंतालीस सौ के आसपास, ठीक है ना, और सात आठ ट्रेड है। कॉलेज आपको सत्रह के आसपास jharkhand polytechnic में मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं अब थोड़ा बड़ा वाला एग्जांपल देने चाह देना चाहता हूँ, क्योंकि अभी तक तो दस बारह हज़ार तक मैंने दिया है, ठीक है ना। और ये मैं अभी बता रहा हूँ, सिर्फ दिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं अभी सेकेंड राउंड के बारे में बताना आ, बताऊँगा, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज ले लेते हैं, ठीक है, सिमडेगा में देखो कितना रैंक है, तेरह हज़ार, फिर भी इसको सिमडेगा मिला है सिविल ब्रांच। क्यों मिला? क्योंकि ये एसटी से था, ठीक है ना। तो एसटी वाले, एससी वाले, ईडब्ल्यूएस वाले बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, ज़्यादा रैंक होने के बाद भी आराम से कॉलेज मिलेगा, वो भी बढ़िया ट्रेड। यहाँ पे देखो ईडब्ल्यूएस रैंक है, कंप्यूटर साइंस है ये, ठीक है ना, फिर भी इसको देखो कंप्यूटर साइंस को मिला है, फिर भी रैंक देखो कितना है, तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे, फिर भी इसको फर्स्ट राउंड में मिल गया, वो भी गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, ठीक है ना, लातेहर में, ठीक है ना। तो ई डब्ल्यू एस से था इसलिए इसको मिल गया कंप्यूटर साइंस, वही फर्स्ट राउंड में। सेकेंड थर्ड तो बाकी है, उसमें बहुत ज़्यादा रैंक जाने वाला है। तो मैं अब सबसे लास्ट का ही ले लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं देंगे हम, ठीक है। तो एक मैं यहाँ पे जो है okay so E W S के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो जम जगन्नाथपुर में मिला हुआ है mechanical engineering, E W S था इसलिए देख सकते हो यहाँ पे पंद्रह हज़ार छः सौ अंठानवे सी एम एल रैंक होने के बाद भी इसको फर्स्ट राउंड में मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिल गया, वो भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज जगन्नाथपुर में। तो ई डब्ल्यू एस वाले बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, ठीक है। अभी तो मैं और भी आपको दिखाने वाला हूँ, मैं थोड़ा नीचे आ जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ओके सो यहाँ पे देख सकते हो ये साहिबगंज में है, एसटी से है, देखो इकतीस हजार रैंक था, फिर भी यहाँ पे एसटी वाले को मिल गया है। इकतीस हजार रैंक होने के बाद भी फिर भी यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच मिला है साहिबगंज में गवर्नमेंट कॉलेज, इकतीस हजार रैंक वाले को। इसलिए घबराना मत, जो एस सी एस टी से हैं, ई डब्ल्यू एस से हैं। एस टी का मैंने एग्जांपल दिया आपको, ई डब्ल्यू एस का भी थोड़ा दिखा देता हूँ मैं। ई डब्ल्यू एस का जस्ट वेट, और अभी मैं आपको इसके हिसाब से बताने वाला हूँ कि जो है सेकेंड राउंड में कितने रैंक वालों को मिल सकते हैं। देखो दुमका में मिला है women's polytechnic college, E W S से है इसलिए इसको मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिल गया। रैंक तो देखो इसका कितना सी एम एल तैंतीस हज़ार, तैंतीस हज़ार को मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिला है, वो भी दुमका में मिला है women's polytechnic college, mechanical engineering से बहुत बड़ी बात होती है। जो ई डब्ल्यू एस से हैं, एस सी एस टी से हैं, बिल्कुल भी घबराओ मत, आराम से बढ़िया कॉलेज और ट्रेड मिलेगा ज़्यादा रैंक होने के बाद भी, सो घबराना मत, ठीक है। तो ये मैंने एग्जांपल दे दिया, बाकी मैं अपने हिसाब से आपको बता देता हूँ सेकेंड राउंड में कितने रैंक वालों को मिल सकता है, ठीक है। यदि आप you are से हो, जनरल से हो, कोई भी आपके पास कैटेगरी नहीं है, तो दस हज़ार तक मिल जाएगी, दस से बारह हज़ार, दस हज़ार तक जा सकता है, डिपेंड करता है आप कितना चॉइस फिल किए हो, दस से ज़्यादा भी चला जाएगा, बारह पंद्रह तक जाएगा, ठीक है ना, दस तक तो जाएगा ही। अब बात करते हैं ओबीसी के लिए। ओबीसी यदि हो तो पंद्रह से अठारह हज़ार तक मिल जाएगा, लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बढ़िया ट्रेड मिलेगा, सारा कॉलेज फिल करोगे, सारा ट्रेड फिल करोगे तो अठारह हज़ार भी मिल जाएगा, पंद्रह से अठारह हज़ार ओबीसी वाले। गर्ल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, गर्ल्स के लिए भी बात करूँगा मैं भी, ठीक है। और एस सी एस टी जो हैं, चाहे वो गर्ल्स हो बॉयज़ हो, S C S T and E W S, उसको जो है यहाँ पे मिल जाएगा तीस हज़ार, पच्चीस से तीस हज़ार तक आराम से, पैंतीस हज़ार तक मिल जाएगा, पैंतीस हज़ार तक आराम से मिलेगा, बट आप सारा कॉलेज फिल करना। यदि आप एस सी से हो, एस टी से हो, ठीक है, या फिर ई डब्ल्यू एस से, ये तीनों में से कोई भी कैटेगरी आपके पास है तो पैंतीस हज़ार रैंक है तो भी आपको सेकेंड राउंड में आराम से मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब बात करते हैं गर्ल्स के लिए। तो गर्ल्स के लिए यदि आप यू आर हो तो पंद्रह हज़ार तक तो मिलना तय है, पंद्रह हज़ार तक कहीं ना कहीं मिल जाएगी सेकेंड राउंड में। यदि आप गर्ल्स हो और आप जनरल से हो, कोई भी आपके पास कैटेगरी नहीं है, पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार आराम से मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सत्रह हज़ार भी जा सकता है। अब बात करते हैं ओबीसी के, जिसके पास ओबीसी रैंक है, जो B C one B C two वाले हैं, ठीक है, तो उसको मिल जाएगा यहाँ पे बीस इक्कीस हज़ार बाईस हज़ार तक मिल जाएगी सेकेंड राउंड में, ठीक है। सारा कॉलेज फिल करोगे, सारा ट्रेड फिल करोगे तो मिल जाएगी। अब एस सी एस टी की बात करते हैं, एस सी एस टी में चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार भी मिल जाएगी। यदि वुमेन्स हो साथ में S C S T E W S category तो चालीस हज़ार तक मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, सारा आप ट्रेड फिल कर देना, ठीक है। ये हो गया। अब लगभग मैंने बात कर लिया है और Counseling अभी स्टार्ट होने ही वाली है आज से ही, और अभी चलेगी, चौदह को रिजल्ट आएगी। तो जिसको भी Counseling कराना है वो हमारा जो है ज्वाइन कर सकते हो, व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम, कहीं भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। घर बैठे आपकी बेस्ट Counseling होगी और Counseling चार्जेज मेरे काफ़ी कम है और Counseling चार्जेज जो होती है वो आपको बाद में देना होता है, तो बिल्कुल सेफ है, करा सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि एडमिशन के टाइम क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है।
पासपोर्ट साइज फोटो छः सात ले लेना, एडमिट कार्ड लेके जाना है, आधार कार्ड लेके जाना है, ठीक है, एडमिट कार्ड पॉलिटेक्निक का, ठीक है ना। उसके बाद जब आप सीट अलाउट आपको हो जाएगा, जब आपका सीट अलाउट हो जाएगा तो आपको जो है वन थाउजेंड पेमेंट करना होता है सीट अलॉटमेंट डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। तो वो रिसिप्ट लेके जाना है और सीट अलॉटमेंट जो डाउनलोड करोगे वो भी लेके जाना है, जो इस डॉक्यूमेंट लिस्ट में मेंशन नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको जो है अलॉटमेंट लेटर लेके जाना है, ठीक है, इसमें मेंशन नहीं है लेकिन लेके जाना जरूरी है, नहीं लेके जाओगे तो नहीं होगा। टेंथ का मार्कशीट एंड टू टेंथ का एडमिट कार्ड लेके जाना है, ठीक है। T C, S L C, C L C, ये तीनों में से कोई एक चीज़ लेके जा सकते हो। यदि आप पास आउट हो टेंथ तो एस एल सी लेके जाना, यदि कॉलेज पास आउट हो तो सी एल सी, कहीं पढ़ रहे हो तो टी सी लेके जाना, ठीक है। और ये यदि आपके पास अवेलेबल नहीं है एडमिशन के टाइम तो बाद में दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेडिकल सर्टिफिकेट लेके जाना है, ये आपका हॉस्पिटल में बन जाएगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, ये आपको मिलता है कॉलेज में या स्कूल में। कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट और रेसिडेंशियल, ये तीनों अप्लाई यदि नहीं किया तो अभी भी कर दो, टाइम है। और ये करंट वाला ही चाहिए, देखा जाए तो कास्ट सर्टिफिकेट और इनकम ये पुराना होगा चलेगा, बट इनकम सर्टिफिकेट न्यू चाहिए और छः महीने तक पुराना है तो चलेगा इनकम सर्टिफिकेट। गैपिंग सर्टिफिकेट सबके लिए नहीं है, आप गैपिंग सर्टिफिकेट जो है दे सकते हो तब जब आपकी क्वालिफिकेशन में गैप हो, अदरवाइज नहीं देना है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है स्कूल या कॉलेज में, वहाँ से आप दे सकते हो, ठीक है, या फिर आप कोर्ट में बनवा लेना कैरेक्टर सर्टिफिकेट। आधार कार्ड आपको देना है, ठीक है, आधार कार्ड तो आपके पास होगा ही। बाकी एक चीज़ छूट गया इसमें, वो है एंटी रैगिंग। एंटी रैगिंग और अलॉटमेंट लेटर छूट गया था डॉक्यूमेंट लिस्ट में, जो मैंने बता दिया उसको भी लेके जाना है। एंटी रैगिंग आपका बन जाएगा, कोर्ट में आप बना सकते हो। सो यही था डॉक्यूमेंट लिस्ट, बाकी ओवरऑल मैंने बता दिया है। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। मिलते हैं वीडियो के साथ।